दिवालियापन है उनका, दिवालियापन है। क्या है उनके पास बताओ? प्रत्याशी नहीं उनके पास। उन्हें पता था कि samajwadi party का विनिंग प्रत्याशी है। क्या लालच दिया होगा ये तो आप ही बता सकते हैं।
खासकर जितनी भी समस्याएं सब भारतीय जनता पार्टी की देन है।
सरकार ये कहती ट्रिपल इंजन चाहिए। ये ट्रिपल इंजन तो बहुत दिनों से चल रहा था। देश के प्रधानमंत्री जी ने कूड़े से बिजली बनाने का कारखाना लगाया था, कभी बिजली नहीं बनी। आप खुद सोचिए, गवाह के पास सरकार की सिक्योरिटी, जिन पे आरोप था उन पे सरकार की सिक्योरिटी, और उसमें दोनों की हत्या हो जाए तो जिम्मेदार कौन है? आखिरकार स्मार्ट सिटी में क्या कर रहे हैं आप? देखिए, वो गाना भारतीय जनता पार्टी ने और जिसके हैंडल से सबसे पहले आया है, ऑफिशियल हैंडल भारतीय जनता पार्टी का है। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के जो शीर्ष नेता हैं उनके सबसे करीबी व्यक्तियों की तरफ से आया। वो इसलिए आया कि जो बुनियादी मुद्दे हैं उनसे ध्यान हट जाए। तो आप शहर के लोग आटा खरीदने जाएंगे तो सोचिए किसान को तो मुनाफा नहीं मिला। ये चुनाव लखनऊ से लेकर के पूरे uttar pradesh के नगर निगम, नगर पालिका और टाउन एरिया का चुनाव होने जा रहा है। बहुत महत्वपूर्ण चुनाव इसलिए बन जाता है कि आज हमारे शहर बढ़ते चले जा रहे हैं और जिस तरीके से गांव में जो सुविधाएं मिलनी चाहिए सुविधाएं मिल रही हैं, लेकिन शहरों में आबादी बढ़ती चली जा रही है और शहर की जो समस्याएं हैं, खासकर जितनी भी समस्याएं सब भारतीय जनता पार्टी की देन है। सबसे ज्यादा, सबसे लंबे समय तक इन शहरों पर मेयर कोई बनकर के रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के ही रहे हैं। उदाहरण के लिए अगर हम लखनऊ देख लें, सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी का यहां कब्जा रहा है। कानपुर में उन्हीं के मेयर रहे, वाराणसी में उन्हीं के मेयर रहे, आगरा में भी उनके मेयर रहे। दोनों इंजनें, दोनों सरकारें, और अब सरकार ये कहती ट्रिपल इंजन चाहिए। ये ट्रिपल इंजन तो बहुत दिनों से चल रहा था। आज जो लखनऊ में दिखाई दे रहा है जो बड़ा काम, ये जनता के लिए समाजवादी सरकार में ही बने और आगे बढ़ाए गए। मेट्रो जो पूरे शहर को सुविधा दे रही है, जहां तक बनी है वहीं से बन करके वापस आ जाती है। इस सरकार ने आगे काम नहीं किया। आखिरकार स्मार्ट सिटी में क्या कर रहे हैं आप? आपका रिवर फ्रंट वैसा ही का वैसा है। जितनी भी बिल्डिंगें बनी थी जो सिग्नेचर बिल्डिंगें थी, जो शहर को खूबसूरती देती हैं, वैसी की वैसी हैं। शहर के हजारों पार्क हैं जो बर्बाद कर दिए सरकार ने। जो बड़े पार्क थे उनको भी जो सुविधाएं मिल रही थी वो नहीं दे पा रहे हैं। कोई सड़क ऐसी नहीं है जहां पर आप निकलें जाम में न फंस जाएं। और सरकार के स्तर पर एक मीटिंग, दो मीटिंग, और आप में से सब लोग जानते होंगे कि न जाने कितनी बार मीटिंग की है कि ट्रैफिक व्यवस्था लखनऊ की सुधर जाए, बड़े शहरों की सुधर जाए। इसी शहर में देश के प्रधानमंत्री जी ने कूड़े से बिजली बनाने का कारखाना लगाया था, कभी बिजली नहीं बनी। कूड़े का डिस्पोजल क्या है, मेडिकल वेस्ट कहां जा रहा है, जो सफाई जिस तरीके से होनी चाहिए वो सफाई नहीं हो पा रही। जो पेड़ लगे थे वो भी काट डाले, जो नकली पेड़ लगाए थे इन्वेस्टमेंट में वो सब सूख गए। जब कभी इन्हें इन्वेस्टमेंट या दूसरे लोगों को बुलाना पड़ता है तब ये कुछ चीजें साफ सुथरी दिखाने लगते हैं, रिवर फ्रंट की लाइट ऑन कर देंगे। तो समाजवादियों ने जो काम करके दिखाया था वैसा ही का वैसा उससे आगे नहीं सरकार ने बढ़ाया। और स्मार्ट सिटी के नाम पर तो इतना भ्रष्टाचार हुआ है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। वाराणसी, आज की खबरें केवल दो दिन की खबरें हैं। जैसे गोमती दिखाई दे रही है वैसी वरुणा भी उनकी दिखाई दे रही है। गोमती के बाद अगर कोई सबसे अच्छा रिवर फ्रंट बनने जा रहा था तो वरुणा नदी पर बनने जा रहा था, वो भी वैसे ही का वैसा है। कूड़े को लेकर के न जाने कितनी चिंता थी सरकार को, कूड़े के न इंतजाम किया है, न सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का कुछ किया इन्होंने। धूल धक्कड़ शहर में इतना उड़ रहा है और साथ ही साथ इतना हॉर्न बजता हुआ दिखाई दे रहा है जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती। तो जो बुनियादी मुद्दे शहर के थे उन मुद्दों से ध्यान हटाने के लिए सरकार न जाने किन मुद्दों पर बहस छेड़ रही है। हमारा समाजवादियों का मानना है कि शहर साफ सुथरे बने, शहर अच्छे हों, और इसीलिए हम लोगों ने निकाय चुनाव में किन मुद्दों पर बहस करना चाहते हैं वो बहस के लिए हमने मुद्दे रखे हैं। लखनऊ की मेट्रो केवल उतना ही वहीं तक जाती है जितना समाजवादी सरकार में काम हुआ था, उसके बाद वापस आ जाती है। देखिए, वो गाना भारतीय जनता पार्टी ने और जिसके हैंडल से सबसे पहले आया है, ऑफिशियल हैंडल भारतीय जनता पार्टी का है। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के जो शीर्ष नेता हैं उनके सबसे करीबी व्यक्तियों की तरफ से आया। वो इसलिए आया कि जो बुनियादी मुद्दे हैं उनसे ध्यान हट जाए। इन्हें जिस तरीके से महंगाई का सामना करना पड़ रहा है जनता को, शहर में रहने वाले लोगों को, आटे की कीमत क्या है, दाल की कीमत क्या है, आज उन्हें अगर खाने का सामान खरीदना किस कीमत में खरीदना पड़ रहा है। हाउस टैक्स बढ़ा रहे हैं आप, हाउस टैक्स लगातार बढ़ा रहे हैं आप।
तो जो महँगाई से ध्यान हट जाए, जो सफाई की जिम्मेदारी बीजेपी की सरकार की थी वो सफाई पे ना कोई सवाल पूछे, इसीलिए जानबूझ करके ध्यान हटाने के लिए इन सवालों को खड़ा किया जा रहा है। और सीसीटीवी कैमरे हैं, आप देखिए किस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर कैसा है यहां पर। वो आंकड़े जो दिखाई दे रहे हैं वो हमारे आंकड़े नहीं हैं, वो आंकड़े तो सरकार के आंकड़े हैं। देखिए, क्योटो किसी ने देखा नहीं, इसलिए उन्होंने कहा हम क्योटो बनाएंगे बनारस में। अब लखनऊ वालों को तो पता नहीं किस कौन सा सपना दिखाया होगा, लखनऊ को कौन सा शहर बना देंगे। क्योटो किसी ने नहीं देखा। हाँ, गूगल पे अगर देखोगे तो हमें और आपको बड़ा दुख होगा। तो आप शहर के लोग आटा खरीदने जाएंगे तो सोचिए किसान को तो मुनाफा नहीं मिला, जिसने गेहूं खरीदा और जिसका पैक होकर के आटा आएगा, असली मुनाफा उसके हाथ में जा रहा है। इन सवालों पर जनता ध्यान न दे, इन सवालों पर जनता चर्चा न करे, इसीलिए उनके भाषण दूसरी दिशा में हो रहे हैं। हमारी कोशिश होगी कि जो शहर की सुविधाएं हैं, हमारे कस्बे शहर जो बर्बाद हो रहे हैं, उस तरफ ध्यान देना है। आप खुद सोचिए, गवाह के पास सरकार की सिक्योरिटी, जिन पे आरोप था उन पे सरकार की सिक्योरिटी, और उसमें दोनों की हत्या हो जाए तो जिम्मेदार कौन है? सरकार जिम्मेदार है। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, ध्यान न हटाएं। आप बुनियादी सवाल जो भ्रष्टाचार भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने मिलकर के शहरों को बर्बाद करने में किया, उसी पर रहिए। कूड़ा भरा पड़ा है, आप इकट्ठा गाड़ी से निकल जाएं, किसी ऐसी कोई जगह नहीं जहां जाम में ना आप फंस जाएं। दिवालियापन है उनका, दिवालियापन है। क्या है उनके पास बताओ? प्रत्याशी नहीं उनके पास। उन्हें पता था कि samajwadi party का विनिंग प्रत्याशी है। क्या लालच दिया होगा ये तो आप ही बता सकते हैं। बीजेपी की तस्वीरें नहीं देखी आपने गुटबाजी की? अभी वो पूछा था इधर सवाल किसी ने, कितनी गुटबाजी वहां, उसकी चर्चा नहीं, लेकिन शहरों की जो सुविधाएं मिलनी चाहिए थी वो भारतीय जनता पार्टी नहीं दे पाई, डबल इंजन की सरकार नहीं दे पाई, पूरा नगर निगम का पैसा भ्रष्टाचार के चढ़ गया, सब लूट हुई, बर्बाद कर दिया। उसी का परिणाम है कि गलियां नहीं सुधरी, आज भी गड्ढे शहरों में, कूड़ा भरा पड़ा है, जानवर भरे पड़े हैं, ट्रैफिक मैनेजमेंट नहीं है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, और सब चीज से ध्यान हटाने के लिए खासकर महंगाई और गरीबी से और बेरोजगारी से जानबूझ करके कुछ और मुद्दों को उछाला जा रहा है।
सर, rahul gandhi भी जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं।
खुशी की बात है, जाति गणना होनी चाहिए। ये समाजवादियों का बहुत पुराना मुद्दा है। शुरू करेंगे कहीं से तो। बहुत धन्यवाद है।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat Ek soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।